हुई दिखी और सेबी ने कहा है कि कोई पर्याप्त सबूत यहाँ पर नहीं मिले थे, जिसकी वजह से इतनी बड़ी राहत यहाँ पर आती हुई नजर आई है। अब IPO की टाइमलाइन देखें तो 2016 में NSE ने IPO की अर्जी सेबी के पास दी थी। 2019 में वापस से ये लौटाई गई क्योंकि काफ़ी सारे केसेस यहाँ पर सामने आए थे। जांच कानूनी मामलों की वजह से इस अर्जी को लौटाया गया था। कोलोकेशन के केस को लेकर भी एक रीज़न था जिसकी वजह से अर्जी जो है वो वापस दी गई थी। अब रिपोर्ट्स के मुताबिक देखें तो 2025 के शुरुआत में IPO आते हुए नजर आ सकता है। अनलिस्टेड मार्केट में जो शेयर प्राइस चल रही है NSE की वो करीबन सत्तावन सौ से पैंसठ सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है और एफ आई ट्वेंटी सिक्स के ईपीएस पर देखें तो करीबन 22 टाइम का वैल्यूएशन यहाँ पर दिया जा रहा है। तो सिर्फ चार महीनों में वैल्यूएशन दोगुना होते हुए दिखे NSE के।
ऑलराइट, वैल्यूएशंस दो गुना हो चुके हैं NSE के और हमने एक्साइटमेंट भी यहाँ पर काफ़ी बढ़ते हुए देखा है। बीएसई इस समय में यहाँ पर भी एक बड़ी रैली आपको बनती हुई दिखी है। एक बार श्रीकांत जी से ज़रा बीएसई के काउंटर पर भी राय लेते हैं। श्रीकांत जी, बीएसई ज़रा चार्ट देखें, आज थोड़ा नर्म है बट रिसेंटली बड़ी रैली इसमें भी हुई है सर।
जी बिल्कुल, हमने एक काफी अच्छी रैली इसमें देखी थी और जब तक NSE के IPO का जब तक वो पेंडिंग केस चल रहा था, यानी कि जब तक वो पेंडिंग था तब तक तो हमने इसमें अच्छा खासा एक मोमेंटम देखा। अब मुझे लगता है कि ये स्टॉक थोड़ा सा करेक्शन में आ सकता है या तो थोड़ा साइडवेज या रेंज बाउंड हो सकता है, लेकिन ओवरऑल ट्रेंड अभी भी काफी इंटैक्ट है, यानी कि जो इसके लॉन्ग टर्म ट्रेंड है वो तो काफी स्ट्रांग बने हुए हैं। तो मुझे लगता है इस टाइप के जितने भी स्टॉक्स हैं एक्सचेंजेस रिलेटेड, आई थिंक उन सब में सालों साल तक अच्छी तेजी रहेगी। लेकिन करंट लेवल से मैं कहूंगा स्पेसिफिकली फॉर बीएसई सैंतीस सौ के आसपास अभी ये ट्रेड कर रहा है। हमें लगता है कि बेस्ड ऑन टेक्निकल्स शायद थोड़ा करेक्शन दे सकता है, पैंतीस सौ के करीब आ सकता है, उन लेवल्स के करीब इसे लॉन्ग किया जा सकता है। करंट लेवल से मैं कहूंगा कि थोड़ा स्टे अवे।
हम्म, करंट लेवल से थोड़ा स्टे अवे क्योंकि ऑलरेडी एक बड़ी मूव बीएसई में बन चुकी है। हेमिस्फीयर प्रॉपर्टीज जरा इसको भी पुल अप करिए। अभी अभी एक स्पाइक आते हुए दिखा था, आई थिंक पुणे में कुछ लैंड ऑक्शन के लिए इन्हें नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिला है और उसके बाद हमने देखा।